इस वक्त की बड़ी खबर कानपूर से आ रही है जहां पर दो पक्षों के बीच में जम कर बवाल छिड़ चुका है लोगों ने एक दूसरों के ऊपर पत्थर बाजी करी है और जम कर फाइरिंग करी है भाजपा प्रवक्ता रुपूर शर्मा के बयान के विरोध में जुटे थे हजारों लोग विरोध प्रदर्शन के नाम पर लोगों ने बवाल खड़ा कर दिया बवाल में जम कर हुई पत्थर बाजी और कई राउंड फाइरिंग हालत हुई तनाव पून बवाल में करीबन एक दरजन लोग हुए घायल लोगों ने रुकरुक कर किये पत्थराओ देश के राश्ट्रपती प्रधान मंत्री वे मुख्य मंत्री के कानपूर में होने के बावजूद भी शहर में भड़की हिंसा कानपूर पुलिस ने दोनों पक्षों में शान्ती बनाए रखने की अपील कानपूर में बड़ा बवाल छिड़ गया है जहां पर लोगों ने एक दूसरे पर जम कर पत्थर बरसाए है भाजपा प्रवक्तान उपर शर्मा के बयान के विरोध में जुटे थे हजारों लोग जहां पर लोगों ने बवाल खड़ा कर दिया और जम कर पत्थरबाजी वे कई राउंड फाइरिंग की हालत भहुत तनाव पून हुई बवाल में करीबन एक दर्जन से भी जादा लोग घायल हो गए हैं लोगों ने रुकरुक कर एक दूसरे पर पत्थराव किया और कई राउंड फाइरिंग की देश के राश्यपती प्रधान मंत्री वे मुख्य मंत्री के कानपूर में होने के बावजूद भी शहर में हिंसा भड़क गई कानपूर पुलिस ने दोनों पक्षों में शांती बनाए रखने की की अपील को की वेंões की वेंद? हो यह लूद को आंती है